हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से welcome आपके अपने चैनल में। तो जी सुबह का ये टाइम है और लगभग मेरा घर का सारा काम ख़त्म हो गया है, अभी सिर्फ पोछा लगाना रहता है। पोछा लगाने के बाद मैं नहाऊंगी और उसके बाद अपना दिया बाती वगैरह करना है। बच्चे स्कूल चले गए, हस्बैंड जो है वो ड्यूटी चले गए, अकेली हूँ मैं घर पर और अपने कामों में जो है वो लगी हुई हूँ। तो यहाँ पर बस जल्दी से फटाफट से पोछा लगा लेते हैं और पोछा लगाने के बाद ना एक इतनी अच्छी शाइन जो है वो घर में आ जाती है, मन लगता है घर में, घर ना थोड़ा बड़ा बड़ा सा दिखाई देता है, सुंदर भी। और पोछा लगने के बाद आप ना कितनी भी साफ़ सफाई कर लो, जब लास्ट में पोछा लगता है ना तो घर व्यवस्थित घर जो कहते हैं ना, तो पोछा लगाने के बाद ही जो है वो दिखाई देता है। तो बस मैं यहाँ पर पोछा लगा दूँगी, थोड़ा बहुत बालकनी में भी लगा, उसको पहले बालकनी को धोऊंगी, उसके बाद जो है एक सूखा पोछा भी उसमें लगाने वाली हूँ। क्या है कि आजकल के मौसम का ना पता नहीं चल रहा कि कैसा मौसम चल रहा है। फरवरी में जहाँ पर जो है हल्की फुल्की मीठी ठंड होती थी, वहाँ ज़बरदस्त वाली जो है वो धूप पड़ी है। मार्च में भी ऐसा ही कुछ रहा है और अप्रैल में बारिश हुई है और साथ साथ में दिन में कभी कभी धूप भी निकली है। और आज तो सुबह जब मैं सोकर उठी ना, बहुत ज़बरदस्त धुंध थी, बारिश भी हो रही है बहुत तेज़ और धुंध भी है। सुबह उठी ना तो काफ़ी सारी धुंध थी। तो आजकल मौसम का आइडिया नहीं लग रहा है, कभी भी आंधी जो है वो आ जाती है, कभी भी कुछ हो जाता है। तो यहाँ पर जो है मैं धो भी देती हूँ, पोछा भी लगा देती हूँ, दोनों ही काम जो है आंधी की वजह से जो हो रखा है। अभी दो चार दिन से जो है वो देखिए खुद देख सकते हो आप, धूप बिल्कुल नहीं है, हल्की होगी तो निकलती है तो हल्की फुल्की निकलती है, तो जो है धूप ना के बराबर है, क्योंकि मौसम ही जो है वो काफ़ी चेंज हो गया है। तो बस अभी फटाफट से मैं आ गई हूँ नहा के, और नहा के अपना पूजा पाठ करूँगी और उसके बाद खाना वगैरह खाऊंगी और मैं करूँगी आराम। उसके बाद मतलब आप ये मान के चलिए एक डेढ़ घंटा मुझे कुछ भी काम नहीं है, अपने वीडियोस वगैरह के काम एडिट तो वो सब जो है वो मैं करने वाली हूँ। और एक आधी अगर मुझे रील बनानी होती है तो इस टाइम बना लेती हूँ, टाइम लगता है तो बहुत बार इस टाइम क्या हो जाता है ना, क्योंकि मौसम का अंदाज़ा भी नहीं हो रहा, तो मौसम के अंदाज़े के हिसाब से तबीयत भी जो है वैसे ही अनुसार जो है वो चलती रहती है। तो बस अभी अपना पूजा पाठ हो गया ख़त्म, मैं करूँगी आराम और उसके बाद मैं आपसे बात करूँगी। तो जी टाइम हो गया सवा दो का और मैं जा रही हूँ वरुण को लेने। हिमांक आ चुका है, लंच उनका बन गया। लंच में क्या है कि सुबह छोले बनाए थे तो अभी चावल बना दिए। छोले मैंने सुबह जो वो एक्स्ट्रा ही बनाए थे, तो दिन के लिए भी साथ में बना दिए थे, और तो अभी चावल बना दिए गरम गरम। बस अब इसको लेकर आऊँगी, फिर बच्चों को खाना खिला के हिमांक को लेके जाऊँगी मैं थेरेपी के लिए। और कमेंट आया था कि हिमांक का क्या चल रहा है अभी थेरेपी, और क्योंकि उनके बेटे की भी स्पीच थेरेपी चल रही है, तो उन्होंने बताया था कि अभी उनका स्पीच आ गई है, कम्युनिकेशन चल रहा है। तो हिमांक की भी स्पीच आ गई है अभी, आप उसे कम्युनिकेशन कहें, लैंग्वेज कहें, कुछ भी कहें, अभी हिमांक का भी जो है वही चल रहा है। तो थोड़े दिन और लगेंगे, उसके बाद जो है प्रॉपर लैंग्वेज जो है वो आप कम्युनिकेशन कुछ भी कहें वो जो है हिमांक की आ जाएगी। और अभी जो है मैं चलती हूँ, हिमांक वरुण को लेने जा रही हूँ मैं। मेरी एक्टिवा उधर लगी है सामने, एक्टिवा लेकर जाऊँगी। तो अभी जो है बच्चों ने खाना वगैरह खा लिया, सारे काम हो गए हैं और आ, मैं साथ साथ में बच्चों के लिए तरबूज काट रही हूँ, साथ में दे दूँगी। दोनों को जितना खाना खा लेगा थोड़ा बहुत मैं खा लूँगी और फिर उसके बाद जो है थेरेपी के लिए जो है हिमांक को लेकर जाना है। और हिमांक के बारे में जो कमेंट आया था उसका मैंने रिप्लाई जो है वो कर दिया है। और अच्छा ना कमेंट आया था कि दी घर पर जो है लोअर टी शर्ट में रहना ही जो है वो अच्छा लगता है। देखो जी सबकी अपनी पसंद है, आ, कोई लोअर टी शर्ट में रहना पसंद करता है, कोई साड़ी में, कोई सूट में, सबका अपना अपना जो है वो कल्चर रहता है, उसके हिसाब से अपने सबका अपने परिवार का माहौल अलग अलग होता है, तो सबको जो है उसी के अनुसार जब वो ढलना पड़ता है। मेरा ये है कि मेरा मन करता है सूट में रह लेती हूँ, मन करता है घर पे लोअर टी शर्ट भी पहन लेती हूँ, लेकिन लोअर टी शर्ट का ये रहता है बहुत कम, बहुत बहुत कम होता है। सुबह काम करती हूँ तो वो अलग अलग बात होती है, लेकिन नहाने के बाद हम मैं सूट ही जो है वो पहनती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए लाल लाल मीठा मीठा तरबूज हो गया है रेडी और बच्चों ने खा लिया है। थेरेपी वगैरह करा के घर आ गई हूँ। फिर मैं जो है बच्चों को खाना वगैरह भी खिला दिया है और अब जो है मैं होने वाली हूँ रेडी। उसके बाद खाना खिला के मैं गई अपनी टेलर भाभी के पास, वहाँ से जो है सूट लेकर आई हूँ और वापस आके मैं हो रही हूँ रेडी। ये वही वाला सूट है जो मम्मी ने दिलवाया था, तो बस अभी फटाफट से रेडी हो जाएंगे। अभी दो सारे सूट मैं सिलने के लिए जो है वो देकर आई हुई हूँ, तो आज ज़्यादा कुछ तो रेडी नहीं होने वाली हूँ, हल्का फुल्का ही रेडी होंगी। थोड़ा सा फेस पे जो है वो मॉइस्चराइज़र लगा लिया है और लिपस्टिक वगैरह लगा लूँगी, बिंदी लगा लूँगी। आज कोई भी हैवी मेकअप जो है वो करने वाली नहीं हूँ, क्योंकि मुझे ना वहीं पे जो है टेलर के पास काफ़ी टाइम लग गया, करीबन एक घंटा सारा। तो ज़्यादा टाइम अभी मेरे पास है नहीं। वो मैं अपनी मम्मी मम्मी के साथ और भाई के साथ जाने वाली हूँ, क्योंकि माँ के पापा है नहीं, तो मैं उन लोगों के साथ ही जाऊँगी। अभी छोड़ भाई आएगा तब तक जो है वो बच्चों के साथ रह लेगा और हिमांक को मैं साथ, पहले तो ये था कि दोनों ही यहीं पे रहेंगे, फिर ये हुआ कि हिमांक को लेके जा रहे हैं, वरुण जो अपने मामा के साथ रह लेगा तब तक जब तक हम वापस आएंगे। और बस चूड़ियाँ वगैरह भी जो है वो मैंने पहन ली। और ये सूट जो है वो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। मैंने इस पर ना ये चौड़ा सा प्लाजो जो होता है ना वो मैंने सिलवाया है, नीचे पिको कराते हैं ना, हाँ पिको पिको ही बोलते हैं, तो पिको करवाई है मतलब प्लाजो के ऊपर अच्छे से जो है फ्लेयर देने के लिए। और अभी मेरे पास ना दो चार मिनट का टाइम था, तो मैंने सोचा कि यहाँ पे नेल पेंट जो है वो लगा लेते हैं। और मैं मार्केट में ना कितनी बार जा चुकी हूँ, मेरे से ना वो मैं दूसरे वाली चप्पल जो होती है ना, ये तो बादी वाली चप्पल है, वो बिना बादी वाली होती है ना, खाली कवर वाली, वो लाना मैं भूल जाती हूँ, क्योंकि ये बादी वाली चप्पल पहन पहन के ना तो ये दो लाइन अलग से पैरों पे जो वो दिखाई देती है, अलग से कोई मतलब वो नहीं है। तो ये देखिए सूट का फाइनल लुक मैं आपको दिखाने वाली हूँ। और ये देखिए सूट जो है वो लग रहा है बहुत ही ज़्यादा सुंदर। और चप्पल अब आपको अलग लग रही होगी, चप्पल मैं बाहर रखी हुई है तो चप्पल मैं बाहर जाके पहनने वाली हूँ।
तो जी मैं हो गई हूँ रेडी, सिर्फ चप्पल चेंज करनी है, वो मैं अभी बाहर से करूँगी। और सूट का लुक कुछ ऐसा है, बहुत अच्छा जो है वो सूट ये लग रहा है। और आठ बज गए हैं, अभी वापस आने में जल्दी आएंगे, ज़्यादा लेट नहीं करेंगे क्योंकि फिर बच्चे जो है इसके मामा के पास है, इतनी देर वो संभाल नहीं पाएंगे। और वो लोग भी आ गए नीचे, तो अभी चलते हैं, वहीं जाके मैं आपसे मिलूंगी।
तो जी यहाँ पर जो है सब कर रहे हैं डांस। हाँ, खाना वाना जी हम लोगों ने जो है वो खा लिया था, बच्चों को तो मैंने खिला दिया था, मैं खा कर आई थी घर से, लेकिन फिर जो है वो लोग माने नहीं, तो थोड़ा बहुत मैंने जो है वो ले लिया था। तो यहाँ पर जो ये बैंकेट जो है इन्हीं का है, जिन जिनकी शादी है ना, जिनकी बेटी की शादी है उन्हीं का ये बैंकेट। और यहीं पे जो है वो प्रोग्राम है, आज ये डीजे नाइट का है और कल जो है फिर उसके बाद कल जो है शादी है। तो ये देखिए कितने बड़े बड़े झूमर, मतलब इतना ये वाला बैंकेट मुझे ना इतना पसंद आता बहुत ज़्यादा। इसकी डेकोरेशन, एक एक पीस मुझे यहाँ का ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, अच्छे से डेकोरेट कर रखा है। इसके झूमर वगैरह भी सबसे अच्छे जो जो है इसकी झूमर है, लाइटिंग वगैरह इतनी प्रॉपर दे रखी है ना, बहुत बहुत ज़्यादा। ऐसा ही नहीं है यहाँ यहाँ सुंदर है, बाहर का भी बहुत अच्छे से जो है वो डेकोर करके लोग जो है वो रखते हैं। Chair, table, each and everything, आप ये कह सकते हैं एक एक चीज़ जो है मुझे इस बैंकेट की बहुत ज़्यादा पसंद जो है वो आती है। ये बाहर भी इतना काफ़ी लंबा चौड़ा है, तो मतलब एरिया ये काफ़ी बड़ा है और काफ़ी मतलब बहुत सारे लोग इसमें आराम से जो है वो आ, मतलब घर वाली साइड से भी, बारात की साइड से भी जो है वो बहुत सारे लोग इसमें आ जाते हैं। ये है अभी आगे आगे चल रहा है कि दुल्हन का भाई ये हमें घर छोड़कर आएगा अभी, क्योंकि मेरा भाई जो है हमें छोड़कर चला गया था वरुण के पास, तो ये हमें छोड़कर जाएगा अभी। तो अभी जो हो गया नेक्स्ट मॉर्निंग, मेरा जो है काम लगभग मेरा हो गया ख़त्म। और ये अभी मैं इस वक्त जो है आ, ये मैंने कुछ किचन के कल कपड़े ना भिगोए थे, लेकिन फिर जो ऐसे ही जो काम काम में काम काम में, क्योंकि फिर जो है वो टाइम ही नहीं मिला और मैंने ध्यान भी नहीं दिया, और फिर जो है ये रह ही गए थे। तो अभी जो है अपना जितना एंजॉय करा है तो फटाफट से अपने घर के काम भी ख़त्म कर लिए, क्योंकि शाम को मैंने एक सूट सिलने और दिया हुआ है, शाम को वो वाला सूट पहनूंगी। और फिर जो है टाइम से अपने काम वगैरह भी जो है वो ख़त्म कर रहे हैं। तो बस अपना ये हो गया काम ख़त्म। उसके बाद जो अपना वही नहाना धोना अपना रूटीन होगा। आ, अगर पोछा वगैरह रहता, किचन क्लीनिंग वगैरह, ये सारी चीज़ें जो है वो मैं कर देती हूँ। और मैं क्या करती हूँ, किचन के काम सबसे पहले ख़त्म करती हूँ, क्योंकि क्या रहता है ना कि फिर उसके बाद झाड़ू पोछा वगैरह ये रह जाता है और सारे काम फिर निपट जाते हैं ना, तो जल्दी जल्दी अपने वो हो जाते हैं। और झाड़ू वगैरह मैं लगा चुकी हूँ। अभी ये जो मैंने मलाई जमाई थी, ये जमाई थी दो दिन पहले, और मैं इसको मतलब इसका मक्खन जो है वो निकाल ही नहीं पा रही हूँ। तो अभी इसे फटाफट से मलाई से जो है वो मैं निकालूंगी मक्खन। और ठंडा मौसम था, मुझे लग रहा था कि मक्खन जो है सही आ जाएगा, ठंडा पानी डालने की ज़रूरत जो है वो नहीं पड़ने वाली है।
लेकिन फिर भी जो है मुझे थोड़ा बहुत जो है वो ज़रूरत पड़ी तो मैंने एक मग्गा, आप देखो एक मग्गा भर के जो है मटके का ही ठंडा पानी मैंने डाल दिया, क्योंकि इस टाइम पे ना मटके में काफ़ी चिल्ड ठंडा ठंडा पानी जो है वो हो जाता है, तो बर्फ़ की ज़रूरत नहीं होती है, तो उससे काम जो है हमारा चल जाता है। और यहाँ पर मेरा हो गया मक्खन निकल के रेडी। बस अभी फटाफट जल्दी जल्दी से इसको निकालेंगे और सिम गैस पर जो इसको उबलने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये सिम गैस पे उबलता रहेगा तब तक अपना अगर कोई छोटा मोटा काम पेंडिंग है, जैसे अभी मुझे एक स्लॉट कपड़ों का भी लगाना है, एक स्लॉट धुल चुका है, तो तब तक मैं अपना ये काम भी जो है वो कर लूँगी। बच्चों के स्लॉट धुल चुके हैं, इस अभी जो स्लॉट डालूंगी धुलने में, इसमें मैं जो है तौलिए वगैरह जो है बच्चों के वो डालने वाली हूँ, मतलब सबके तौलिए जो है वो डालने वाली हूँ। तो यहाँ पर जो है फटाफट से अपना ये काम भी करते हैं ख़त्म। फिर मतलब ये है कि एक अभी ये स्लॉट में सुखा दूंगी और तौलिए धुलते रहेंगे और फिर मैं करूँगी आराम। लगभग मेरा जो है वो काम हो गया ख़त्म, बस एक और रहता है। ये देखिए, ये कल जो सूट पहनकर गई थी ना, ये वापस टेलर के पास जाने वाला है, आ, क्योंकि इसकी ना कल मैं जल्दी जल्दी में ले आई थी इसको। इसकी जो अंदर से आ, अंदर से इसकी ना वो रहती है, पिक नहीं, पिको नहीं बोलते इसको, अंदर क्या कुछ बोलते हैं, अभी मुझे ना उसका नाम याद नहीं रहता है, तो वो रहता है अभी इसको तो वापस देकर आऊँगी मैं शाम को। और थोड़ा बहुत जो है बस अपना ये झाड़ू वगैरह जो है वो लगा लेते हैं, फिर उसके बाद पोछा लगाऊंगी। किचन का मेरा हो गया है काम ख़त्म। और जब अकेले होते हैं ना तो काम में सुबह सुबह बरकत होती है, टाइम में भी बरकत होती है, नहीं तो एक साथ सारे होते हैं ना तो ना तो टाइम से जो अपना काम ख़त्म हो पाता है ना ही कुछ और। यहाँ पर जो है कुछ सामान मंगवाया था तो वो भी आ गया है। अभी व्लॉग एंड करूँगी यहीं पे, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टिल then bye bye. जो फर्स्ट विजिट कर लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना।